तो हेलो एंड welcome back दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Hear Meee Out. और अभी कुछ घंटे पहले ही मैंने अपने चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट किया था so that I can get to know कि जो ऑडियंस है वो कौन सी सीरीज़ को देखना ज़्यादा पसंद करेगी। उसमें मैंने ऑप्शंस भी दिए थे, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो वोट्स मिले हैं वो एक chinese BL series को मिले हैं जिसका नाम है killer and healers, killer and healer. तो मैं आपको उसके बारे में कुछ बता दूँ सो that आप उसको मतलब कंटिन्यू करवाने से पहले आपको चीज़ें पता होनी चाहिए, सो that बाद में ऐसा ना हो, क्योंकि मुझे आ, आ, मतलब ये जो अभी हम करंटली BL Series को एक्सप्लेन कर रहे हैं चाइनीज़ बीएल को, we loved enemy, उसके बारे में मिलते हैं। तो जो Killer and Healer है उसका पहला जो पॉइंट है वो ये है कि मतलब ये प्रॉपर जो बीएल जिसे हम बोलते हैं ना वो नहीं है। एंड लोग प्लीज़ फिर आ, बाद में मुझे comment मत करना कि आ, ये BL Series नहीं है एंड इसमें कोई भी रोमांटिक सीन नहीं है। बट यस, इसमें सिर्फ रोमांटिक सीन्स नहीं है, लाइक किसिंग एंड ऑल, ये सब कुछ भी नहीं है। लेकिन इसके अलावा इसमें जो फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं and the bonding between both main lead, वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है एंड बहुत ही ज़्यादा मतलब इंटरेस्टिंग है। दोनों मतलब पहली बार मिलते हैं, उनके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, फिर उसके बाद में वो क्लियर कैसे होती है, वो अपना जो पास्ट होता है उसको भी एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। बॉन्डिंग जो होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। एंड सेकेंड थिंग, दोनों मेन लीड बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, हैंडसम हैं and which is which is cool. ठीक है, किसी भी बीएल लवर के लिए इतना ही इनफ है किसी भी सीरीज़ को स्टार्ट करने के लिए कि that main lead is both are so attractive, है ना। और जो सेकंड सेकंड बात है वो ये है कि uh, मतलब ये सीरीज़ में थर्टी सेवन एपिसोड्स हैं और हर एपिसोड की जो लेंथ है वो लगभग चालीस से पैंतालीस मिनट के बीच की रखी गई है। तो देख लीजिए, अगर आपको इस सीरीज़ को चाहते हैं मैं एक्सप्लेन करूं तो definitely let me know in into the comment box. I will definitely explain and it will take at least a month to explain this BL series. And इसका जो थर्ड uh, पॉइंट है वो ये है, स्टोरी पूरी तरह से जो हमारे दोनों मेन लीड है उनकी तरफ ही आ, मतलब घूमती रहती है एंड मतलब स्टोरी दोनों मेन लीड के अलावा इधर उधर कहीं नहीं जाती है। तो ये कुछ ऐसी बातें थी जो मुझे लगा कि आपको आ, आ, मतलब ये जो सीरीज़ है Killer and Healer, इसको एक्सप्लेन करने से पहले आप सभी को पता होनी चाहिए। And I would love to know अगर इस ये मतलब सारे पॉइंट्स जानने के बाद भी कि मतलब it's not a pure BL, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको एक्सप्लेन करूं तो आप मुझे प्लीज़ नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं इस सीरीज़ को एक्सप्लेन करने में मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ऑल्दो मैंने इसके तीन चार एपिसोड ऑलरेडी देख लिए हैं एंड मुझे ठीक ठाक लगी है। तो अगर आप चाहते हैं कि मतलब मैं इसको एक्सप्लेन करूं तो प्लीज़ मुझे नीचे comment बॉक्स में ज़रूर अपनी राय बताइएगा। Accordingly I you know think about it. तो चलिए अब मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care of yourself and thanks for watching. And please मुझे नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताएं सो that मैं उसके बारे में सोच सकूं और वीडियो बना सकूं। ठीक है, thank you and take care of yourself, bye bye.